दोस्तों, आपके पास अगर कोई नया चैनल है जो आपने नया बनाया हो, ठीक है, या फिर आपके पास कोई ऐसा चैनल हो जो बहुत पुराना हो, अब आप सोच रहे हैं कि भाई मैं उस चैनल को डिलीट कर दूं और नया चैनल बनाऊंगा, क्योंकि अगर आप यूट्यूब पर काम करने की सोच रहे हैं तो जाहिर सी बात है अगर आप स्टार्ट करोगे तो नया चैनल ही बनाओगे, ठीक है। अगर आपके पास कोई पुराना पहला चैनल बना हुआ है उसे आप डिलीट करने की सोच रहे हैं तो आप टेंशन मत लो, क्योंकि अगर आपको डिलीट करना नहीं आता है तो सारे लोगों को दिक्कत होती है भाई ये Channel delete kaise kare, तो आपको टेंशन नहीं लेनी है। इस वीडियो को आपको एंड तक देख लेना है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने किसी भी तरीके के YouTube channel को चुटकियों में डिलीट कर सकते हैं। दो मिनट लगेंगे मात्र Channel delete करने के लिए, ठीक है। तो आप इस वीडियो को एंड तक देख लो, स्टेप बाय स्टेप सारी चीज आपको बताऊंगा। बहुत आसान है Channel delete करना, ठीक है। तो आप यहाँ पर साइड में देखिए, मैं अपने मोबाइल में आपको सारी चीजें स्टेप बाय स्टेप बताता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको अपना YouTube channel delete करना है तो सबसे पहला काम आपको करना पड़ेगा, आपकी जो ईमेल आईडी है जिस पर आपका चैनल बना हुआ है उस आईडी को अपने मोबाइल के क्रोम ब्राउजर में यूट्यूब में लॉगिन कर लेना है, ठीक है। आप यहाँ पर देखिए, मैंने सबसे पहले मैं अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेता हूँ, ठीक है। मैंने अपनी जो आईडी है, मेरा जो चैनल है वो पहले से ही यूट्यूब में लॉगिन करके रखा है, आप अपना लॉगिन कर लेना, ठीक है। तो सबसे पहले मुझे जाना पड़ेगा यूट्यूब वाले आइकन पे। तो यूट्यूब वाले आइकन पे जैसे ही मैंने क्लिक किया, हमारे सामने नया पेज ओपन हो जाता है, जिसमें हमारा सबसे पहले हमको दिखेगा हमारा जो चैनल का जो लोगो है, ऊपर साइड में आपको एरो का जो निशान दिख रहा है, यहाँ पर थ्री डॉट आता है या फिर एरो का निशान आता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्लिक करना है सबसे ऊपर, और नीचे यहाँ पर आप देख सकते हैं नीचे लिखा है डेस्कटॉप साइट, तो आपको यहीं पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर दोगे तो आपके सामने एक और नया पेज ओपन होगा, जिसमें क्या होगा, पेज तो वही सीन है, मतलब वही चीजें हैं, लेकिन ये क्या है थोड़ा छोटा हो गया। आपको लैपटॉप या फिर सिस्टम जैसा मतलब यहाँ पर आपको दिखेगा मोबाइल में, ठीक है। डेस्क डेस्कटॉप साइड में आपको यहाँ पर लैपटॉप जैसा सिस्टम दिखेगा। तो अब आपको यहाँ पर जाना है, आपका जो चैनल का लोगो है, लोगो पर क्लिक करना है। जैसे ही मैंने लोगो पर क्लिक किया, हमारे सामने ये चीज ओपन हो गई। तो सबसे पहले यहाँ लिखा है your channel, तो your channel पर ही आपको क्लिक कर देना है। मैंने भी यहाँ पर क्लिक कर दिया। जैसे ही हम लोग your channel पर क्लिक कर देंगे, हमारे आगे नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर लिखा हुआ है कस्टमाइज चैनल, तो हमको कुछ नहीं करना है, बिना देखे भैया यहीं पर क्लिक कर देना है कस्टमाइज चैनल। तो मैंने भी यहाँ पर क्लिक कर दिया। तो दोस्तों जैसे ही हम कस्टमाइज चैनल पर क्लिक करेंगे, हमारे आगे नया पेज ओपन हो जाएगा। मेरे आगे भी ये नया पेज ओपन हो चुका है, ठीक है। तो अब मुझे सबसे मेन काम करना है यहाँ पर, यहाँ पर आपको एकदम ध्यान से देखना है, ठीक है। नीचे आप देखो, नीचे आपको एक सेटिंग का आइकन दिखेगा, तो आपको सेटिंग वाले आइकन पर ही क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने यहाँ पर सेटिंग वाले आइकन पर क्लिक किया, हमारे आगे एक और नया पेज ओपन हो जाएगा।
तो दोस्तों जैसे ही मैंने यहाँ पर सेटिंग वाले आइकन पे क्लिक किया, हमारे आगे एक और नया पेज ओपन हो गया, ठीक है। जैसे ही हमारे आगे नया पेज ओपन हुआ, यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिलेगा चैनल। तो सबसे पहले आपको चैनल पर ही क्लिक कर देना है। तो दोस्तों जैसे ही हमने चैनल पर क्लिक किया, हमारे आगे एक और नया पेज ओपन हो गया, ठीक है। अब हमको अपना चैनल डिलीट करना है, तो अब हमको यहाँ पर लिखा है basic information, advance setting and feature eligibility. तो आपको कहीं नहीं जाना है, आपको एडवांस सेटिंग में चले जाना है, ठीक है। एडवांस सेटिंग में जैसे ही आपने क्लिक किया तो यहाँ पर आपको कुछ, अ, नया पेज ओपन हो जाएगा। तो आपको नीचे स्क्रॉल करते हुए जाना है। नीचे जैसे ही आप स्क्रॉल करते हुए जाओगे तो सबसे नीचे आपको लिखा हुआ मिलेगा रिमूव यूट्यूब कंटेंट। तो आपको यहीं पर क्लिक कर देना है। यही वो मेन चीज है जहां से आप अपने YouTube channel को डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं जैसे ही रिमूव यूट्यूब कंटेंट पर क्लिक करूंगा तो हमारे आगे एक और नया पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर आपसे मांगेगा आपका जो ईमेल आईडी है जिस पर आपका चैनल बना हुआ है उसका पासवर्ड। तो चलिए मैं फटाफट से पासवर्ड डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपनी ईमेल आईडी का पासवर्ड डाल दिया है। अब हमको सीधा नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैं यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करूँगा तो थोड़ा टाइम लेगा यहाँ पर, और सीधा यहाँ पर लिखा हुआ आएगा, नया पेज ओपन होगा, वहाँ पर लिखा हुआ आएगा आपको I want to hide my channel और I want to permanently delete my content. तो हम अपने चैनल को डिलीट कर रहे हैं, अपनी जो कंटेंट है हमारा उसे हम डिलीट कर रहे हैं परमानेंटली, ठीक है, क्योंकि हम नया बनाएंगे। तो हमको यहीं पर क्लिक कर देना है I want to permanently delete my content, ठीक है। तो दोस्तों जैसे ही हम परमानेंट डिलीट पर क्लिक करेंगे तो हमारे आगे नया पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसमें हमको दो ऑप्शन मिलेंगे टिक करने के लिए। तो यहाँ पर हमको बिना किसी को पूछे बताए टिक कर देना है, ठीक है। और नीचे लिखा है डिलीट माई कंटेंट, तो आपको सीधा डिलीट माई कंटेंट पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपसे क्या पूछेगा अब लास्ट में, आपकी जो ईमेल आईडी है जिस पर आपका चैनल बना हुआ है, यहाँ पर आपकी ईमेल आईडी लिखी हुई रहती है, ठीक है। तो आपको इस ईमेल आईडी को यहाँ पर बस कॉपी कर देना है। तो चलिए मैं फटाफट से इस ईमेल आईडी को यहाँ पर कॉपी कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे ही मैंने अपनी ईमेल आईडी को यहाँ पर टाइप किया, अब सीधा नीचे लिखा है डिलीट माई कंटेंट, तो हमें डिलीट माई कंटेंट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही मैंने यहाँ पर डिलीट माई कंटेंट पर क्लिक किया, यहाँ पर लिखा हुआ आएगा रिमूव यूट्यूब कंटेंट, ठीक है। यहाँ पर जो मेरा YouTube channel था, मेरा जो youtube account था वो यहाँ पर डिलीट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर वो जो मेरा youtube account था वो यहाँ पर अकाउंट नहीं रहा, अब वो यहाँ पर बस ईमेल आईडी रह गई है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने YouTube channel को डिलीट कर सकते हैं और आप उसी ईमेल आईडी पर नया चैनल भी बना सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं इस वीडियो के द्वारा आप YouTube channel delete करना सीख गए होंगे। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो, इस वीडियो से आपको कुछ सीखने के लिए मिला हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।